हम मार्केट से काफी कॉशली परचेज करके लाते हैं लेकिन वही हमारे किचन में जीरो बजट में रेडी हो जाता है बस हम थोड़ी सी एफ़र्ट करें तो हेलो दोस्तो वेलकम तो मैं चैनल होप यू वार डूंग वैल दोस्तो मैं यहां पर बात कर रही हूं फटलाजर की क हम अपने किचन में से बहुत सारी फटलाजर बना सकते हैं और अपने प्लांट को देख सकते हैं अच्छे ग्रोध के लिए और दोस्तों इस फटलाजर को हम ओवरल सारे प्लांट पर दे सकते हैं चाहें वह गुलाब का हो चाहें मेंड का हो चाहें आपके फ्लावरिंग प फ्लावर को खिलने में मदद करेगा तो यह जो फटलाजर है दोस्तों चलिए इसे बनाते कैसे हैं मैं आपको फुल डिटेल के सांथ बताने जा रही हूं तो बने रहेगा एंटर डिटेल के लिए थैंक यू यह फटलाजर बनने में त्री डेस का टाइम लग जाता है त्री दिन बाद फटलाजर की कंडिशन कुछ ऐसी है और इसके कलर में देखे कितने चेंजेस आये हैं और जो फटलाजर थोड़ा सा थिक हो गया है तो इसे बनाने के लिए हमें केले के चिलके चाहिए कुछ जो हमें आरे किचन से इसली मिल जाते हैं तो एक लिटर पानी के करें ने हमें लेकित करणा और यहां तो आप यहां पे देखिए बनाना के दो चिलके लिए हैं मैंने और इन चिलको को हम चोड़ए तुक्रों ने कर देंग हम ऐसे बीडर सकते हैं यह जादा जल्दी होंगे तो चलिए मैं इनको चोड़ए प्लास्टिक यहां जो अनली व बाद वुट कर लिए यह और पानी के बाद आश्च से दोनके अरुण देने के बाद इनको में कीशcha बैएे मेरखा तो यहां पर यहां पर एक चीज और यहां करनी है जो मैंने आपको स्टाइटिक में ही बता रखी है कि वो एड करेंगे हम कॉफी पाउडर कॉफी पाउडर स्वाइल के एसिडिक पी एच को बढ़ाता है और मेंटेन करके रखता है जिन प्लांट को एसिडिक स्वाइल पसंद है वो यह फटलाजर काफी कारागार साब को बढ़ाता है शेडि एरिय में रख देना है थ्री डेज के लिए ढखके तो कॉफी में जो न्यूट्रिशन पाई जाते हैं वो प्लांट के लिए काफ़े अच्छे साबित होते हैं वो है नाइट्रोजन, मैगनेशियम, पोटेशियम यह पाई जाते हैं जो प्लांट के को बाद रिपीट करते रहना है अपने प्लांड पे और कॉफी पाउडर के एक और एडवांटेज है दोस्तों जो कॉफी पाउडर है हमारे प्लांड को फंगर इंफेक्शन से बचाता है तो यह जरूरी है इसलिए कॉफी पाउडर बनाना पील के साथ मिक्स किया है और ब तो दोस्तों ये फटलाजर हमारे प्लांट के जितने प्लांट अच्छा है तो इन में चिली टेमैटो और जो प्रिंजल के प्लांट है उनमें अच्छे रिजल्ट आएंगे और जो अप्रिक्व फ्लावरिंग प्लाइंड उनमें भी काफी अच्छा यह फटलाइजर है जितना भी लिक्विर फटलाइजर रेडी हुआ है उनमें आप तीन गुना या फिर चार गुना पाने मिक्स कर लें और उसके बाद एक काम और करना है दोस्तों इनमें फंजी साइड जरूर मिक्स कर लें या फिर आप फंजी साइड की जगा पर हल्दी का भी यूज कर सकते हैं तो देखिए यह मेरे फटलाजर रेडी हो गया है और इनके कलर कितने चेंज हो गया है यह थोड़ से कलर चेंज ह पर आ रही है और इन पर फ्लावरिंग भी आ रहे है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आप इपने प्लांट में यूज कीजिए और फरक देखिए यह फटलाजर आपने 15 डेज या फिर वन मन्त के गैप पर रिपीट करना है तो आई होप दोस्तों मेरा वीडियो आप